आज मैं आपको बहुत आसान तरीके से वी में फैब्रिक को किस तरह से फिक्स किया जाता है ये सिखाऊंगी। तो ये हमने शर्ट ले ली है। शर्ट की कटिंग करने के बाद हमने बैक साइड पे जो है वो इस तरह से हमने मेजरमेंट्स करनी है कि हमें कितना चाहिए ना वी। तो मैंने जो है वो टेन इंच चौड़ाई में इस तरह से लिया है एंड लेंथ जो है वो इसकी ट्वेल्व एंड हाफ आ रही है। तो इस तरह से जी हमने पट्टियाँ लेनी है। ये मैंने सीधी ही पट्टियाँ ली हैं, सीधी ही पट्टियाँ, कोई V shape में बड़ा सा नेक नहीं कट किया क्योंकि प्रॉपर हमें V shape ही चाहिए थी। तो इस वजह से सीधी पट्टियाँ लेकर हम उनको इस तरह से सेटिंग कर लेंगे तो वो V shape में हमारा रेडी हो जाएगा। तो जो आप इससे कम ज़्यादा चौड़ाई में लेंथ वाइज अपने हिसाब से अकॉर्डिंगली अपने जो है वो कर सकते हैं। तो हमने इस तरह से जो है वो वी में रख के और इस पे हमने जो है वो शर्ट पे ही इसको पेस्ट कर लेना है। तो ये हमने पेस्ट कर लिया है। अब हमने कटिंग जो है वो इसके मार्जिन रखते हुए करनी है। इस तरह से जी हमने मार्जिन रखते हुए कटिंग कर ली है। सेंटर में हमने एक कट देना है एंड then इसको हमने इस तरह से इसके ऊपर ग्लू स्टिक लगाते हुए इस तरह से फिक्स कर देना है, ठीक है। तो ये सेपरेट हमारे कोई पट्टी पे नेक बनाकर लगाना नहीं पड़ेगा, बड़े इजी तरीके से हमारा ये बन जाएगा। और ये जो सेंटर की कटिंग है इसको आपने संभाल कर रखना है, अभी इसका काम ख़त्म नहीं हुआ। इसके साथ हम जो है वो इस फैब्रिक को फिक्स करने में हमें आसानी होगी, जो ये फैब्रिक अंदर से कटिंग हुआ है, ठीक है। और ये जो अंदर की डिज़ाइनिंग है इसको आप अपनी मर्ज़ी से फैब्रिक को डिज़ाइन कर सकते हैं, पिनटेक्स प्लेट्स कुछ भी आप जिस तरह आप चाहें। अच्छा, ये जो आपको वी पे जो थोड़ी फिनिशिंग अगर आपको लग रहा है कि वी से हमारा फैब्रिक जो है वो सही तरह से फिक्स नहीं हुआ, तो हम इसके साथ जो है इसको अंदर रख के या ऊपर रख के भी लेस अटैच करेंगे तो वो बहुत अच्छे से हमारा फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो अंदर वाला है ये देखें, अब हमने उसको फोल्ड किया तो फोल्ड होने के बाद इतना हमने जो है वो मार्जिन रखना है, ये देखें जितना कि हमने उसको फोल्डिंग में किया, ठीक है। अब आपने ये जो अंदर वाला है फैब्रिक, इस फैब्रिक से इसको जो अंदर फिक्स करना है उससे आपने जो है वो दो दो इंच बड़ा फैब्रिक कट कर लेना है। ये देखिए मैंने इस तरह से फैब्रिक सब तरफ से दो इंच बड़ा कट कर लिया है और इस पे मैंने पिनटेक्स वगैरह जो है वो डाल ली है, जो मैंने डिज़ाइनिंग करनी थी वो कर ली है। इस तरह से हमने क्वार्टर इंच का मार्जिन ही रखना है जितना कि हमने छोड़ा था। और इस तरह से हमने जो है वो फिक्स करने में हमें बहुत आसानी होगी। कोई हमें जो है वो बिल्कुल एक हमारा एग्जैक्ट से फैब्रिक फिक्स हो जाएगा। बहुत आसान तरीके से मैं आपको ये सिखा रही हूँ। इसी तरह से हमने ग्लू स्टिक से थोड़ा थोड़ा फैब्रिक उठाते जाना है एंड then इसको हमने फिक्स कर लेना है। और ये फिक्स हो गया। अब इसके साथ हम लेस ऊपर लगाएं, अंदर आप जिस तरह का नेक बनाना चाहते हैं आप नेक बनाएं। मेन मेरा मकसद आपको बहुत आसान तरीके से वी आ, जो है वो फैब्रिक V shape में फ़िक्स करना ये सिखाना था। तो चलिए आइए हम ड्रेस की फुल लुक देखते हैं। ये देखिए जी, हमने जो है वो ड्रेस रेडी कर लिया है। ये मैंने ऊपर लेस लगा दी है, आप इसको अंदर रख के भी लेस को अटैच कर सकते थे। और ऊपर आप जो है वो आ, आपके अकॉर्डिंग जिस तरह आप नेक बनाना चाहें, जिस तरह का आप नेक पसंद करें, तो हम मैंने जो है ये इसके ऊपर ओवरलैप नेक बनाया है। और ऐसे अस, असल में मतलब इसकी इस तरह से शेप आनी थी नेक की ना, तो वो उनको थोड़ा स्मॉल साइज़ में चाहिए था नेक, तो इस वजह से मैंने जो है वो बटन थोड़ा सा एक ऊपर करके भी अटैच किया है। बाकी जो है ये शर्ट सिंपल ही स्टिच की गई है। स्लीव्स पे जो है वो इलास्टिक इसके अटैच किया लगाया है। ये हमने ये ऊपर पट्टी रख के लगाई है हाफ इंच से ज़्यादा की, और उसके अंदर से इलास्टिक को जो है वो गुजारा है। एंड बाकी जो है वो सिंपल है सारी शर्ट। एंड then trouser पे हमने जो शाइनिंग वाला थ्रेड होता है उससे हमने जो है वो तिरछी सिलाइयाँ लगाई हैं शर्ट के साथ मैचिंग कलर में। तो इस तरह से जो हमारा ड्रेस है बड़ा ही खूबसूरत इसकी लुक है। इसके चौक दामन पर इस वजह से आ, कुछ नहीं लगाया गया कि ट्राउज़र जो है वो कंट्रास्ट में था पिंक कलर में, वो सारा जो है वो डिज़ाइनिंग करने की ज़रूरत नहीं थी। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो like share subscribe. Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।